नमस्कार, आज हम आपके लिए जो टॉपिक लेके आए हैं उसका नाम है विकास की अवस्थाएँ। विकास की कौन-कौन सी प्रमुख अवस्थाएँ होती हैं और वो कितने वर्ष तक होती हैं, इस कंफ्यूजन को हम दूर करने के लिए ये वीडियो आपके सामने लेके आए हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आपका सारा जो कंफ्यूजन है कि किस अवस्था को कितने वर्ष तक माना गया है, पूर्व बाल्यावस्था क्या होती है, पूर्व किशोरावस्था क्या होती है, कितने वर्ष तक होती है, और कोई प्रश्न आ जाएगा तो इसको कैसे हम सॉल्व करेंगे, ये सारा आज हम जो कंफ्यूजन है उसको दूर करने के लिए ये वीडियो लेके आए हैं। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले विकास की अवस्थाओं में अगर हम बात करें तो विकास की जो सबसे पहली अवस्था है उसका नाम है शैशवावस्था। शैशवावस्था को बात करें तो अगर मैं आपसे पूछूँ कि शैशवावस्था कब से कब तक होती है तो आपके कई सारे उत्तर मुझे देखने को मिलेंगे। कोई कहेगा कि जीरो से दो वर्ष तक होती है, कोई कहेगा कि जीरो से तीन वर्ष तक होती है, कोई कहेगा कि चार वर्ष तक होती है, और कोई कहेगा कि पांच वर्ष तक होती है, और कोई तो यह भी कह सकता है कि जीरो से छह वर्ष तक की अवस्था भी शैशवावस्था होती है। तो आखिरकार यह मामला है क्या, शैशवावस्था होती कितनी वर्ष तक की है? इस बात को अगर हम समझें तो ऐसी स्थिति में अगर देख पूछा जाए पेपर में कि यह बताइए कि शैशवावस्था की आयु होगी, ये चार विकल्प आपके सामने हैं। प्रश्न है कि शैशवावस्था की आयु होगी और चार विकल्प अगर आपके सामने हैं तो आप इसका क्या उत्तर देंगे। इस उत्तर को समझने के लिए हमें पता करना पड़ेगा कि शैशवावस्था की आयु होती कितनी है। तो शैशवावस्था की अगर बात करें तो शैशवावस्था को हम अंग्रेजी में कहते हैं इनफैंसी। शैशवावस्था को अंग्रेजी में कहते हैं इनफैंसी। इनफैंसी जो शब्द है वो लैटिन भाषा के इन और फेंट शब्द से बना है। इन और फेंट, इनका अर्थ होता है अभाव और फेंट का मतलब होता है बोलना। इनका अर्थ होता है अभाव और फेंट का अर्थ होता है बोलना। अर्थात हम ये कह सकते हैं कि ऐसा टाइम पीरियड जिसमें बोलने का अभाव पाया जाता है उसको कहते हैं शैशवावस्था। तो यहां से हमें यह देखने को मिलता है, मनोवैज्ञानिक इस बात पर सहमत हैं कि बालक में जन्म से लेकर दो वर्ष तक बोलने का अभाव पाया जाता है। बोलने का अभाव पाया जाने से मतलब है कि बालक सार्थक शब्दों को बोल नहीं पाता है। वो मम्मम तो बोल सकता है लेकिन पानी नहीं बोल सकता। पानी सार्थक शब्द है, मम्मम कोई सार्थक शब्द नहीं है। तो हम ये पता करेंगे आज इस वीडियो में कि जो दो वर्ष तक की जो अवस्था है उस अवस्था का नाम है शैशवावस्था। अगर ऐसी स्थिति आती है जिसमें यह पूछा जाता है कि शैशवावस्था की आयु क्या होगी, तो इस शब्द की व्याख्या की उस हिसाब से अगर हम देखें तो शैशवावस्था की आयु होगी जन्म से लेकर दो वर्ष तक। और यदि ऐसा विकल्प आता है, मान के चलते हैं कि ऐसा कोई विकल्प आया जिसमें से इन चारों में से कोई ऑप्शन में हो तो फिर वो आंसर सही होगा। जैसे मान के चलते हैं कि जीरो से दो वर्ष, जीरो का मतलब यहां पे जन्म से है, जन्म से दो वर्ष की अवस्था जो ऑप्शन में ही ना हो तो फिर उस कंडीशन में क्या करेंगे? तो उस कंडीशन में हमारा आंसर होगा जन्म से लेकर तीन वर्ष तक। जन्म से लेकर तीन वर्ष तक भी अगर ऑप्शन में नहीं होगा तो फिर हमारा आंसर होगा जन्म से लेकर चार वर्ष, और जन्म से लेकर चार वर्ष भी अगर ऑप्शन में नहीं होगा तो जन्म से लेकर पांच वर्ष, और जन्म से लेकर पांच वर्ष भी ऑप्शन में नहीं होगा तो हमारा जो विकल्प होगा वो होगा जीरो से छह वर्ष, अर्थात जन्म से छह वर्ष तक की अवस्था भी शैशवावस्था हो सकती है। आइए देखते हैं कि इस शैशवावस्था में से प्रश्न कैसे आता है। कई बार CTET के पेपर में यह पूछा जा चुका है कि निम्नलिखित में से कौन सी अवस्था शैशवावस्था की होगी या कौन सी अवधि शैशवावस्था की होगी। तो हमने आपको यह बात क्लियर कर दी है कि शैशवावस्था हर कंडीशन में जन्म से होगी। इस बात को आप नोट करेंगे, जब तक उसके आगे टाइम पीरियड के आगे जब तक जन्म शब्द नहीं लिखा होगा, जन्म नहीं लिखा होगा या क्या लिखा होना चाहिए, जीरो, जब तक ये दोनों शब्द आगे नहीं होंगे तब तक वह शैशवावस्था नहीं मानी जाएगी। क्योंकि यूपी टेट के पेपर में एक क्वेश्चन आया था और उसने पूछा था कि ये बताइए कि दो से पांच वर्ष की आयु को क्या कहते हैं, दो से पांच वर्ष की जो अवस्था है वो क्या होगी। और विकल्प जो थे आपके वो था, पहला विकल्प था शैशवावस्था, दूसरा जो विकल्प था उसका नाम था बाल्यावस्था, और तीसरा जो विकल्प था वो आपका किशोरावस्था, और चौथा जो विकल्प था आपका उसका नाम था वयस्कावस्था। ये चार विकल्प थे और पूछा ये था कि दो से पांच वर्ष की आयु को क्या कहेंगे। ये सारा कंफ्यूजन अब हम देखते हैं कहां शुरू होता है। बहुत सारे स्टूडेंट हैं वो इसका उत्तर करके आए कि दो वर्ष से पांच वर्ष की अवस्था को शैशवावस्था कहेंगे, जो कि इसका गलत आंसर है। इसका आंसर सही है बाल्यावस्था। अब क्यों सही है बाल्यावस्था, उस बात को समझने के लिए जो मैंने आपको पहले बात बताई थी कि शैशवावस्था में दो बातें याद रखनी है, या तो जन्म या फिर जीरो। अब यहां पे देखिए, यहां वो कहां से पूछ रहा है, वो पूछ रहा है दो से पांच वर्ष की आयु को क्या कहेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि बालक का पहले क्या हुआ होगा, जन्म, और जन्म से लेकर कहां पहुंच गए हम, दो वर्ष तक। तो ये जो जन्म से लेकर दो वर्ष तक की जिंदगी है वो उसने गुजार दी है। तो जन्म से लेकर दो वर्ष की जो अवस्था थी वो कौन सी अवस्था थी, शैशवावस्था। तो शैशवावस्था को छोड़कर अब उसने क्या पूछा है, दो से पांच वर्ष की आयु क्या होगी। तो दो से पांच वर्ष की आयु बाल्यावस्था होगी। ये आंसर सही है आपका, बाल्यावस्था। मैं समझता हूं कि ये बात आपकी समझ में आ गई होगी। इस बात को और हम और क्लियर करें तो एक रीट में पेपर आया था, रीट में जो क्वेश्चन आया था कि ये बताइए कि खिलौनों की अवस्था कौन सी अवस्था होती है, खिलौनों की आयु होगी। ये क्वेश्चन आया था रीट का, जो राजस्थान टेट का जो पेपर है उसमें क्वेश्चन आया था कि खिलौनों की आयु होगी। पहला ऑप्शन था शैशवावस्था, ये हम सब आपको इसलिए बता रहे हैं ताकि जो कंफ्यूजन बना हुआ है कि जन्म से लेके दो वर्ष तक की अवस्था शैशवावस्था होगी, जन्म से लेके तीन वर्ष की अवस्था शैशवावस्था होगी, जन्म से लेके पांच वर्ष होगी अथवा छह वर्ष तक होगी, तो वो सारा कंफ्यूजन जो ना रहे उसको दूर करने के लिए हम जो दो एग्जाम्पल लेके आए हैं आपके लिए, उसको आपको पढ़ना और देखना बेहद जरूरी है। अगर आपकी बात ये समझ में आ गई तो जो CTET के पेपर में इससे रिलेटेड जो दो से तीन क्वेश्चन आते हैं वो आप बिल्कुल भी सही करके आएंगे। यहां देखें हम कि खिलौनों की आयु होगी, पहला ऑप्शन है शैशवावस्था, दूसरा ऑप्शन था पूर्व बाल्यावस्था, दूसरा ऑप्शन पूर्व बाल्यावस्था, तीसरा ऑप्शन था यहां पे उत्तर बाल्यावस्था, तीसरा ऑप्शन था उत्तर बाल्यावस्था और चौथा जो ऑप्शन था उसका नाम था किशोरावस्था। तो अगर हम इस प्रश्न की बात करें, ये प्रश्न आप सभी बता देंगे क्योंकि आपने ये प्रश्न कहीं ना कहीं किसी भी किताब में देख रखा है, लेकिन इसका जो आंसर सही है और वो क्यों सही है ये अगर आपने बता दिया तो आप जो क्या है कोई भी प्रश्न जो क्या आगे आने वाली परीक्षाओं में गलत नहीं करके आएंगे। तो वो जो प्रश्न है कि खिलौनों की आयु होगी, इसका उत्तर हम डायरेक्ट बता देते हैं कि इसका उत्तर होगा पूर्व बाल्यावस्था। अब क्यों पूर्व बाल्यावस्था होगा, इन अवस्थाओं की आयु उसके दिमाग में कितनी रही होगी जो एग्जामिनर है जिसने ये प्रश्न बनाया, उसको हम अपने प्रीवियस जो हमने एक्सप्लेन किया है शैशवावस्था का उससे समझते हैं। तो हमने ये बताया कि शैशवावस्था की जो आयु है हमारे अनुसार वो है जन्म से लेकर दो वर्ष तक। अब जन्म से लेकर दो वर्ष तक की शैशवावस्था हो गई तो ये बात कंफर्म हो गई कि दो से कौन सी अवस्था चालू हो जाएगी, बाल्यावस्था, जो कि कहां कहां तक जाती है, दो से बारह तक। और बारह के बाद जो अवस्था स्टार्ट होगी वो जाएगी अठारह तक, उस अवस्था को कहते हैं किशोरावस्था। ये जो अवस्थाएं दो से बारह होती है कि या छह से बारह होती है, इसकी चर्चा हम आगे करेंगे और इसकी भी चर्चा हम आगे करेंगे। अभी हम समझ रहे हैं कि हमारी जो अवस्था है वो जीरो से लेके दो वर्ष तक शैशवावस्था हो गई। अगर हम इस अवस्था को दो से बारह वर्ष की अवस्था को दो भागों में विभाजित कर दें तो एक तो हमारी अवस्था हो गई पूर्व बाल्यावस्था और एक हमारी अवस्था हो गई उत्तर बाल्यावस्था। और इस अवस्था को हम अगर दो भागों में विभाजित कर दें तो दो वर्ष से छह वर्ष तक की अवस्था हो गई पूर्व बाल्यावस्था और छह वर्ष से बारह वर्ष तक की अवस्था हो गई उत्तर बाल्यावस्था। और किशोरावस्था से अभी हमारा कोई लेना देना नहीं है तो इसकी हम अभी चर्चा नहीं करते हैं। तो अब समझते हैं कि हम हमने जो समझाया था कि शैशवावस्था जन्म से लेकर दो वर्ष तक होती है, उस हिसाब से इसका आंसर पूर्व बाल्यावस्था क्यों सही है। देखिए, शैशवावस्था अर्थात जीरो से लेकर दो वर्ष तक की अवस्था, तो जीरो से दो वर्ष तक की जो अवस्था है इसमें तो बालक खिलौनों से खेलता नहीं है। और दो से छह वर्ष तक की जो अवस्था है, ये देखिए दो से छह वर्ष तक की जो अवस्था है इसी में बालक खिलौनों से खेलता है। अगर मैं इस प्रश्न को ऐसे हल करने की कोशिश करूं कि जन्म से लेकर छह वर्ष तक की शैशवावस्था और 6 वर्ष से लेकर 9 वर्ष तक की पूर्व बाल्यावस्था और 9 वर्ष से 12 वर्ष तक की अवस्था को कहे उत्तर बाल्यावस्था, तो यह प्रश्न गलत हो जाएगा, क्योंकि 6 वर्ष से 9 वर्ष की आयु में बालक खेल खेलता है, न कि खिलौनों से खेलता है। इसलिए ये हमारा जो आंसर है वो हमारे एक्सप्लेनेशन के हिसाब से बिल्कुल फिट बैठता है कि जो एग्जामिनर है, जो आपसे प्रश्न पूछता है, उसके दिमाग में 0 से 2 वर्ष तक की अवस्था को ही शैशवावस्था माना जाता है और 2 वर्ष से बाकी की जो 12 वर्ष तक की अवस्था है उसको मानता है वो <clears throat> बाल्यावस्था। अब बात करते हैं बाल्यावस्था के बारे में। बाल्यावस्था में कोई कंफ्यूजन नहीं है। अगर आपकी समझ में शैशवावस्था अच्छी तरह से आ गई है तो बाल्यावस्था में अब कुछ नहीं है। जैसे हमने शैशवावस्था को विभाजित किया है उसी प्रकार से हम बाल्यावस्था को विभाजित कर सकते हैं। जैसे हमने ये माना था कि जन्म से लेके 2 वर्ष तक की अवस्था को शैशवावस्था कहते हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि 2 वर्ष से कौन सी अवस्था चालू हो जाएगी? बाल्यावस्था, जो कि कहां तक जाएगी? 12 वर्ष तक। अब हम अपनी सुविधा के अनुसार अब हम अपनी सुविधा के अनुसार इसको 2 भागों में विभाजित कर सकते हैं, 3 भागों में विभाजित कर सकते हैं और एक भाग में विभाजित कर सकते हैं। अगर हम इसको एक भाग में विभाजित करें तो 2 वर्ष से 12 वर्ष तक की अवस्था को कहेंगे बाल्यावस्था। अगर हम इसको 2 भागों में विभाजित करें तो 2 वर्ष से 6 वर्ष तक की अवस्था कौन सी अवस्था हो गई? पूर्व बाल्यावस्था। और 6 वर्ष से 12 वर्ष तक की अवस्था कौन सी हो गई? उत्तर बाल्यावस्था। अगर हम इस, इस अवस्था को 3 भागों में विभाजित करें तो भी कोई दिक्कत नहीं है, हम विभाजित कर लेंगे 2 से 5 वर्ष की अवस्था पूर्व बाल्यावस्था, 5 से 8 वर्ष की अवस्था मध्य बाल्यावस्था और 8 से 12 वर्ष की अवस्था उत्तर बाल्यावस्था। तो पेपर में वो पूछना क्या चाह रहा है उस हिसाब से और अपना दिमाग लगाकर अगर इन, इन अवस्थाओं को हम अपने हिसाब से चेंज करें तो हम कोई भी उत्तर गलत नहीं कर पाएंगे। जैसे अगर वो पूछता है पेपर में कि ये बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सी अवस्था बाल्यावस्था है, तो उसने ऑप्शन दे दिए, पहला ऑप्शन दे दिया, उसका पहला ऑप्शन है कि 0 से 2 वर्ष, 2 से 5 वर्ष, और तीसरा जो विकल्प दिया उसने वो दिया 6 से 12, और चौथा विकल्प दिया 12 से 18। तो यहां पर तो कोई कंफ्यूजन ही नहीं है कि प्राय देखा जाता है, अब बात पूर्व बाल्यावस्था की नहीं हो रही है। पूर्व बाल्यावस्था अगर पूछा होता तो उत्तर होता 2 से 5 वर्ष, लेकिन वो पूछ रहा है कि बाल्यावस्था की आयु क्या होगी, तो बाल्यावस्था की आयु होगी 6 से 12। क्यों होगी, इसका कारण हमने बता दिया है कि या तो हम ये कहें कि जन्म से लेकर 2 वर्ष तक शैशवावस्था होती है, या ये हम ये कहें कि जन्म से लेकर 6 वर्ष तक शैशवावस्था होती है। जब हम ये कह रहे हैं कि जन्म से लेकर 6 वर्ष तक शैशवावस्था होती है तो बाल्यावस्था कहां से चालू हो जाएगी? 6 से, जो कि कहां तक जाएगी? 12 तक।
अगर हम जन्म से लेके छह वर्ष तक की अवस्था को शैशवावस्था माने तो अब ये जो वर्गीकरण आप देख रहे हैं ये चेंज हो जाएगा। चेंज कैसे हो जाएगा? जैसे मान के चलते हैं कि छह वर्ष से बारह वर्ष की अवस्था हो गई हमारी बाल्यावस्था। अब बाल्यावस्था को एक भाग में हमने विभाजित कर लिया, अब इसके बनाते हैं दो भाग। तो छह वर्ष से नौ वर्ष की अवस्था कौन सी अवस्था? पूर्व बाल्यावस्था। और नौ से बारह की वर्ष की अवस्था उत्तर बाल्यावस्था। इसी को हम तीन भागों में विभाजित कर दें तो छह वर्ष से आठ वर्ष तक पूर्व बाल्यावस्था, आठ से दस वर्ष तक मध्य बाल्यावस्था और दस से बारह वर्ष तक उत्तर बाल्यावस्था। तो कहने का मतलब यह है कि वो जो एग्जामिनर है वो प्रश्न में पूछना क्या चाह रहा है, इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए हम ये वीडियो आपके लिए लेके आए हैं। तो ये कंफ्यूजन अब आगे से नहीं रहना चाहिए। अगर आपको ये बात समझ में आ गई है तो आप हमें कृपया करके कमेंट करके जरूर बताएं कि ये बात बिल्कुल आपकी समझ में आ गई है। जो भी परेशानी हो तो आप हमें कमेंट में भी लिख सकते हैं। अब बात करते हैं हम किशोरावस्था के बारे में। जैसे ही हमने शैशवावस्था के बारे में जाना है, बाल्यावस्था के बारे में जाना है, उसी प्रकार हम इस अवस्था को भी अपने हिसाब से बांट सकते हैं। जैसे बारह वर्ष से अठारह वर्ष की आयु को किशोरावस्था कहते हैं। अब इसको हम वही एक भाग में विभाजित करें तो बारह वर्ष से अठारह वर्ष तक की आयु किशोरावस्था। अगर हम इसको दो भागों में विभाजित करें तो बारह से पंद्रह वर्ष तक की अवस्था पूर्व किशोरावस्था और पंद्रह से अठारह तक उत्तर किशोरावस्था। और तीन भागों में विभाजित कर दें तो बारह से चौदह, चौदह से सोलह और सोलह से अठारह। बारह से चौदह कौन सी अवस्था? पूर्व किशोरावस्था। चौदह से सोलह कौन सी अवस्था? मध्य किशोरावस्था। और सोलह से अठारह तक उत्तर किशोरावस्था। एक बात मैं आपको यहां पर क्लियर कर दूं कि जो पेपर है, जो CTET, UP TET, MP TET, REET का जो पेपर है, उसमें कभी भी उत्तर किशोरावस्था से और मध्य किशोरावस्था से कोई भी क्वेश्चन नहीं आता है, क्योंकि आपके सिलेबस में जो पेपर में क्वेश्चन आते हैं वो जन्म से लेकर चौदह वर्ष तक के बालकों के और ज्यादा से ज्यादा सोलह वर्ष तक के बालकों के प्रश्न आपको पूछे जाते हैं आपके चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी वाले पोर्शन में, जो कि तीस नंबर का आता है। उसमें कभी भी उत्तर किशोरावस्था से कोई भी प्रश्न आज तक नहीं पूछा गया है। तो अब मैं आपको एक बार और बता दूं कि शैशवावस्था की जो आयु है वो जन्म से लेके दो वर्ष होगी, जन्म से लेके छह वर्ष होगी, जन्म से लेकर तीन वर्ष होगी, जन्म से लेकर पांच वर्ष होगी। ये कब होगी? जब, जब आपको ये सारी चीजें समझ में आ गई तो वो जो क्यों होगी और कैसे होगी ये आप क्लियर कर सकते हैं। तो ये, ये वीडियो आपको कैसी लगी इसको कृपया करके हमें बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।